मैं chandrakar sir आप सबका chandrakar sir class में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल के द्वारा आयोजित 2024 के बोर्ड परीक्षा के भौतिकी विषय के बारे में हमें चर्चा करनी है। आज चर्चा होगी इस वीडियो में unit 07 की विकिरण तथा द्रव्य की द्वैती प्रकृति। ये कुल 4 नंबर के आने हैं। इन 4 नंबरों में से एक 3 नंबर का अति लघुत्तरीय प्रश्न और 1 नंबर का एक प्रश्न आने हैं। तो आइए क्वेश्चन का सिलसिला प्रारंभ करें। ऐसा क्वेश्चन जो इस साल निश्चित रूप से बोर्ड एग्जाम में पूछे जाना है। तो आइए क्वेश्चन को हम लोग प्रारंभ करें। सबसे पहले हमें कुछ, आ, फिजिकल जो वर्ड है उसका अर्थ बताना है। जैसे, आ, क्षेत्र उत्सर्जन क्या है, सेकेंडरी इमिशन अर्थात द्वितीयक उत्सर्जन किसे कहते हैं, संतृप्त धारा से आप क्या समझते हैं, देहली आवृत्ति से आप क्या समझते हैं, विकिरण के डबल नेचर अर्थात, आ, विकिरण की द्वैती प्रकृति से आप क्या समझते हैं, प्रकाश विद्युत सेल क्या है। ये छोटी-छोटी सी बातें हैं जिसका अर्थ आप लोगों को बताना है। इनमें से कोई 3 दिया जाता है, 3 नंबर का, एक एक को आप लोग एक एक या दो दो लाइन में लिखेंगे, क्रमशः आपको सभी में एक एक नंबर मिलेंगे। यकीन है आप लोग समझ गए होंगे। आइए क्वेश्चन को हम लोग आगे बढ़ाएं। आगे क्वेश्चन है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट अर्थात प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है। इसकी व्याख्या में तरंग सिद्धांत की असफलता पर आपको प्रकाश डालना है। बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, जरूर करिएगा। अगला क्वेश्चन है प्रकाश विद्युत उत्सर्जन क्या है, इसके नियमों को लिखिए। क्या है करके बता करके इसके नियमों को आप जरूर लिखिएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है द्रव्य तरंगे क्या है। एक इलेक्ट्रॉन के लिए डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य का जो सूत्र है उसको आपको स्थापना करना है या सिद्ध करने के लिए लिए आ जाएगा तो वहां पर लिखा रहेगा prove that lambda equal to H upon root two M E V, जहां आपको अच्छे से पता है एच जो है वो प्लांक नियतांक है। इसके बाद चूंकि आप लोगों को अच्छे से पता है ये 3 नंबर का ब्लूप्रिंट इसमें है, तो न्यूमेरिकल की भी संभावनाएं बनती हैं। तो एक प्यारा सा न्यूमेरिकल अब आपका इंतजार कर रहा है।
एक प्यारा सा न्यूमेरिकल आपका इंतजार कर रहा है और क्वेश्चन यूँ है, 4000 एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य वाले फोटान की ऊर्जा ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको एनर्जी ज्ञात करना है फोटान की। आइए अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ें। अगला क्वेश्चन में आ, सबसे पहले आप लोगों को देखना है, यहाँ पर स्क्रीन पर आपको प्रश्न दो दिखाई दे रहा होगा, इसी को आप जरूर देखिए। क्वेश्चन कुछ यूँ है, प्रकाश विद्युत प्रभाव में देहली आवृत्ति का होना फोटान सिद्धांत को तरंग सिद्धांत से अधिक महत्व देता है, क्यों? ऐसा ही क्वेश्चन हम लोग ऊपर देख चुके हैं नंबर दो पर, इसको जरूर करिएगा। ये कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। अगला क्वेश्चन जो आपको देखना है तीन नंबर का, वो क्या है आप देखते हैं। तीन नंबर के लायक क्वेश्चन ये छह में जाइएगा आप लोग, क्वेश्चन नंबर सिक्स में आप लोग जाइए। सिक्स आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा, ये रहा क्वेश्चन। यदि किसी धातु की प्लेट पर एक ही आवृत्ति का प्रकाश डाला जाए तो भी उत्सर्जित प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जाएँ भिन्न भिन्न क्यों होती है? इसका कारण आप जरूर ढूंढिएगा और यहाँ पर कारण आपको मिल भी जाएगा, प्रयास आपको करना है। चलिएगा अगला तीन नंबर का क्वेश्चन, ये रहा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, धातु की सतह से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपतित फोटानों की संख्या से कम होती है, इसका कारण आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है तीन नंबर का क्वेश्चन आने दे। क्वेश्चन है नौ नंबर को देखिए आप, द्रव्य का तरंग सिद्धांत दैनिक जीवन में दृष्टिगोचर नहीं होता, अर्थात हमें दिखाई नहीं देता, ऐसा इसका क्या कारण है? इसके कारण पर भी आपको ध्यान देना है। आइए एक अगला क्वेश्चन दसवां जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा, क्वेश्चन ये रहा, विभवांतर भी से त्वरित इलेक्ट्रॉन से संबंध डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य लेमडा है। यदि त्वरक विभवांतर को बढ़ा करके फोल्ट वोल्ट कर दिया जाए तो डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा? आप लोग देख पा रहे होंगे तरंगदैर्ध्य आधा हो जाएगा। कैसे आधा होगा इसको आपको कैलकुलेट जरूर करना है। प्यारे बच्चों, यदि आपने इतने क्वेश्चन का तैयारी कर लिया तो ऐसी कोई कारण नहीं है जिससे आपका पेपर ना बने। पेपर बहुत अच्छे से निश्चित रूप से आपका बनेगा। ये ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाला जो वीडियो है वो आपके पास बहुत ही क्विकली बिना बाधा के पहुँच जाए। और इस वीडियो को देखने के बाद अपना विचार ज़रूर रखिएगा, अर्थात आपको इस लिंक को शेयर करना है और बहुत अच्छे से आपको इसकी तैयारी भी करनी है और इसका फ़ायदा आपको उठाना है। उम्मीद करता हूँ आपको ये ज़रूर अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।